मैंने ध्यान से हिसाब लगाया है साहिब और पूरा सरकारी लगान भी भरने को दिया है फिर भी आप एक बार हिसाब देख लीजिए आपकी योजना अच्छी है खेड़ा में गेहूं काफी सस्ता है यह आपके लिए फाइदेगा सौधा होना चाहिए मैंने अपने सारी जमा पूजी इसमें लगा दी है साहिब एक बार फिर सोचीजे दश्रत जी क्योंकि अगर घाटा हुआ तो घर बार सब बिच जाएगा मैंने सोच समझकर ही कदर मुठै राओ बादूर साहिब पूरे शेड़ी में जब सबसे सस्ता के हूँ मैं बेचूँगा तो गाओं वाले कहीं और क्यों जाएंगे मेरी दुकान से खरी देंगे न शेड़ी? अरे हाँ, मैंने ध्यान ही निदिया क्या लिख्खा हुआ तो है मतलब आप शेड़ी से हैं? जी पिर तो आप साहिं भापा को जानते होंगे आप जानते हैं साहिं को जानता हूँ यूं समझें कि आज मैं जो भी हूँ साहिं की किर्पा से हूँ ओ साहिं रआ बस एक ही मलाल है कि आपकी तरहां साइं के पास रहकर उनकी सिवा का सोभाग नहीं मिला है कितने भाग शाली हैं आप आप तो रोज मिलते हों ये साइं से अब जी अब मुझे आपके घाटे की कोई चिंता नहीं है क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि यहां आने से पहले आपने साइं का शिर्वाद अवश्य लिया होगा पर तो घाटे का कोई सवाली पैदा नहीं होता है आप यह लिश्य अब बहुत बहुत धन्यवाद अगर मेरा काम हो गया हो तो मैं चलो यहां से आप सीधा श्रीनी जा रहे हैं ना हाँ क्याद मेरा काम करेंगे इश्य वर को याद करने के लिए साइं को किसी मंदिर की आवश्यक्ता नहीं और जहां तक मैं समझता हूँ साइं को अनुष्ठानों में उश्वास महीं है साइं धर्म और जाती से परे किसी को नहीं पता कि वो कहां से आये है गुरुर की बातों से तो मुझे यही लगा कि साइं कोई संतिया पुजारी नहीं है और तो और उनकी जात उनका धर्म भी किसी को पता नहीं है तो फिर साहिब मुझे क्यों भेज रहे हैं साहिबाबा के पास वो अच्छी तरह जानते हैं कि मैं उची जात का पंडित हूँ ये सब नहीं कर सकता हूँ इतने सालों से अपना धर्म निभाता आ रहा हूँ साहिबाबा के पास गया तो मेरा तो धर्म भर्ष्ट हो जाएगा ये में किस धर्म संकट में किस दुविधा में फस गया जी साहिब देगा मैं जानता था कि तुम सच्चे मन से मेरी मदद करना चाहते हो तभी तो भगवान ने रास्ता भी निकाल दिया ये दश्रजी है शिरनी से है प्रणाम प्रणाम आज ही वापस जा रहे हैं तुम इनके साथ जा सकते हो साहिबाबा के पास मेरे लिए एश्वर से कम भी दो नहीं है आप साहिब ये जीवन आपका रिणी है साहिब आपका आदर सम्मान करना मेरा नेतिक करतव्या है जी साहिब मैंने तैयरी कर लिए प्रस्थान के लिए मैं तयार हूँ मैंने तैयरी ज्चश्षान घडड रे at प्रणाम साई राम जी भला करें क्या वात है साई आजा बचाना के थाल निकाल कर सजा क्यों रहा है द्वारका माई से इसके जाने का समय नजदी का रहा है ताद्या जिसके हाथों में इस थाल को जाना है शोभा बढ़ानी है जिसकी पुजा से इस थाल को अनमोल बन जाना है वो आज शिर्डी आ रहा है अच्छा आपने पहले जिकर किया था लेकिन बता रहे था कि वो है कौन आपकी बाते सुनकर ऐसा लगता है कि वो जबर कोई महापुरुश होंगे वो एक रत्म है सभी रत्म जैसे पहले पत्थर होते हैं वैसा ही कुछ है वो अभी तो साधारन पुरुश है और उसमें एक नहीं कई दोश है पर उसमें काबिलियत है शम्ता है और मेरे लिए ये बहुत मैद्वपूर्ण है अगर उसने अपने दोशों पर पुराईयों पर विजय पाली तो समझ लो श्रीडी को एक अनमोल रत्म मिल जाएगा पर वो है कौन साई उन्हें जानने की मुझे बड़ी उत्सुपता हो रही है सबुरी दाट्या सबुरी जब वो आएगा तब जान जाओगे लेजे आभी खाईये माफ कीजेगा में शिफ शंकर का पुजारी हूं तो उनको हमेशा शुद्ध रखता हूं ताकि मेरी पूजा में कभी कमी न आए इसलिए ऐसी जगह का कभी नहीं खाता जहां लोग निष्ठा सेना बनाते हूं और ये सब बजार के खाने में संभव नहीं है वाह कोही तो है जो शास्त्रों में लिखी बातों को मानता है उनका पालन करता है क्यों आपके गाउं में जो साही बाबा रहते हैं क्या वो ऐसे नियमों का पालन नहीं करते नियम तुमने शाहत साही को कुछ औरी समझ रखा है अरे कोई साधु मात्मा नहीं है जो किसी पवित्र आश्रम में रहता हो फिर का रहते हैं वो एक खंडेयर में जहां ठीक से दिवारें भी नहीं है समझ लोग कोई सब इंसान नहीं रह सकता है पाँ और तुम उस आदमी से नियम काईदे के पालं की उम्मीद रखते हो उसका अपना एक ही नियम है लोगों से मांग कर पेट भरना बस तुम जैसा है इंसान खाने में निष्ठा की बात करता है लेकिन वो साई भीक में मिला खाता है जहां से जो भी मिल जाए रूखा, सूखा, जूठा, ताजा जो भी मिले सब के साथ बाण के खा लेता है चलो, शुरू करें साई, एक ही पकल में हाँ आज ये एक ही है और साथ खाने में कोई बुरा ही नहीं है बलकि उससे प्यार बढ़ता है दूरियां मिट जाती है शुरू करो आज चेटा आज बादा आज बादा आज बादा मतलब सबका जूठा भी? सही के बारे में आप मुझे और क्या बता सकते हैं? क्या क्या बताओं? मुझे तो डर है कि आपको पूजा पाठ का भी समय मिल पाएगा या नहीं? साही तो दिन बार गरीबों में घुसे रहता है कोई रोगी, कोडी, घरीब से घरीब राफ्ते में पड़े हुए लोग, जानवार, इंसान, कोई भी कभी भी आजाता है उस खंडार गरीब से घरीब लोग भी? मतलब छोटी जातियों के लोग भी वहाँ आते हैं? जाती ही नहीं, हर धर्म के लोग दिन भार उस खंडार में बैठे रहते हैं हर धर्म के? हे भगवान, कहा फसा दिया मुझे? पता नहीं साही कौन है? किस जाती धर्म के है? और मैं, मैंने तो आज इवन सिर्फ शिवशंकर की सेवा का प्रण लिया है मैं साही की सेवा कैसे करूँ? ज़ते हैं आज सिर्फल इंग सम्राड दादा उधर कहां जा रहा है दोड़ते हुए उसे तो घर जाना चाहिए था लगता है पुरानी हन्मान मंदर जा रहा है पर मंदर तो दूसरी तरह है फिर इधर कहां जा रहा है जादा आव जादा रहा है थमस्ता इड़ते हैं मेरा काम हुआ? हाँ ये ले तेरे लिए कुल करनी सरकार थे पैसे ले कर आया हूँ समय पर ब्यात समित लोटा देना वन्ना वो तेरे गहर अपने लठेत विजवा देंगे हाँ, हाँ, दे दूँगा चल पहले पत्ते बाटते हैं लगे जाते हैं देक्ट कर देखे के लिए राड़ी आपने डिए मेरे गपने लो झाहें देले भी गजपेत लिए्ट हां समय जाते हैं ट्ड़ीवा देलना वो देखे बाटते हैं यजवा समय लुए झाल झाल आज तो आराम से घर जाऊँगा वरना बाबा के सामने गया तो उम्झे फिर से पढ़ने के लिए बिठा देंगा और एक बार फिर मुझे पढ़ने का नाटक करना पड़ेगा यार समराथ एक बात बता तुहर दूसरे दिन पाट साला नहीं जाता पढ़ता नहीं है तो तेरे अध्यापक तेरी शिकायत नहीं करती तेरे बाबा से अरे मेरे पास बहानों की कमी थोड़ी है मैं हर बार कोई नया बहाना बना देता हूं हर रही बात शिकायत की तो बाबा के सामने कोई दूसरा बहाना बना दूंगा तो कि मेरे बाबा मेरी हर बात मानते है चलो वो वकील बनेगा वकील बहुत बड़ा नामी वकील अपने खांदान का नाम रोशन करने के लिए पैदा हुआ है मेरा बेटा तेरा बेटा मुझे विलायती टोपी और कोट बनवा कर पहनाएगा तेरी तरह सोच नहीं है इसकी जो ये पुरानी साड़ी का ठेटा बना कर दे बाबा को कितनी उमीदे हैं समराट दासे और ये पढ़ने की वज़ा है यहां आवारा लड़कों के साथ जुआ खेल रहा है अगर बाबा को ये सब पता चलेगा तो उनका दिल टोट जाएगा लेकिन अगर बाबा को नहीं बताया मैंने तो समराट दादा और बिगड़ जाएगा मुझे बताना ही होगा आज मेरे लिए फूल नहीं लाई वो साही मैंना मैं अभी घर जाकर लेहाते हूँ रहने दो आओ मेरे साथ वहाँ तुम्हे फूल भी मिलेगा और तुमसे मदद भी मिलेगी मुझे आओ क्या मुझे साइं को बताना चाहिए अगर मैं उने पताऊंगी तो वो जरूर मतद करेंगे आज तो मैं आपको भिख्या जरूर दोंगा आखिरकार मेरे बेटे का जन्म दिन जो है आज तो मैं किसी आवारा जानुवर को भी भूखा न रखो आप तो फिर भी हमारे काउं के पुराने दिखारी मतलब फ़कीर है नहीं, अपने कारण साइं को और बेज़ज़त नहीं करवा सकती उपास नहीं यहां बहुत से फूल है मेरे लिए एक फूल लेआ यहां बहुत से फूल है शुक्रिया यहां एक और चीज़ है उपासना जिससे तुम्हें देखना चाहिए इस घड़े को देखो इसके पेंदी में एक सुराक है देखो गोर से देखो हाँ साई इसमें तो बहुत बारिक छेद है जानती हो यह कैसे हुआ घड़ा पक्या और सुराक भी पक्का हो गया अगर वक्त रहते कुमार अपनी गलती को सुधार देता तो आज यह घड़ा काम का होता मैं कुछ समझी नहीं साई उबासना मन में उठा कोई भी प्रश्न शंका विजार वक्त रहते अगर उसका उत्तर ना ढूंडा जाये निवारन ना किया जाये तो वो हमेशा के लिए रह जाता है फिर उसे सुधारा नहीं जा सकता जब भी तु विधा हो तो हमेशा सच का साथ दो क्योंकि वही सही रास्ता है तुरन तो कुछ भी ठीक नहीं होता वक्त लगता है और सच का रास्ता बहुत कठिन होता है लेकिन शुरू शुरू में लेकिन अगर तुम सच का साथ ना छोड़ो अपने इरादे पे अटल रहो तो जल ही हर मुश्किल तुम्हारे सामने घुटने टेक देगी और हीरे की कीमत जिसे जाननी है वो जान जाएगा सच है साई से कुछ नहीं छुपता मन की बात भी नहीं कभी तो उन्होंने मुझे ये सुझाव दिया अगर मैंने बाबा को ये सच नहीं बताया तो सम्राड दादा का ये गलत काम यूँ ही चलता रहेगा इसलिए मुझे ये सच बाबा को बताना ही पड़ेगा चाहे जो भी हो मेरी मतद करना साहिए देखो ये सब सम्राड के लिए ये मिठाई है और ये खास नाशिक से मंगाई है उसके लिए ये कफड़े और ये किताबे भायो देखना ये सब देखके सम्राड कितना खुश होगा अभी इन सामानों पर पैसा खर्च करने की क्या जरूरत थी हर बार लाते थे तो बात और थी पर इस बार आपने पहले ही सारी जमापूजी कारोबार में जोग दी है कुछ समय हमें समल के चलना होगा तुम क्यों चिंता करती हो सिंदो देखना जितनी पूजी लगाई है सब वापस आएगी मैं सब कमाऊंगा वो भी मुनाफे सहीत हरी ये पैसे बरबाद थोड़ी न किया है मैंने अपने बेटे पर खर्च किया है मैंने निवेश किया है बेटे पर और देखना जिद दिन समराट वैरिष्टर बन जाएगा क्या ठाट होंगे हमारे लोग सलाम करेंगे बाबा तुम्हारे लिए कुछ नहीं लाए है सिदोल खर्च करने के लिए पैसे नहीं मेरे पास जब ही दुविदा हो तो हमेशा सच का साथ दो क्योंके वही सही रास्ता है जय लक्ष्मी मेजा बाबा वो ना मुझे समराट दादा के बारे में आप से कुछ बात करनी है क्या क्या बात करनी तुझे समराट के बारे में वो मैंने ना थोड़ी दिर पहले समराट दादा को क्या समराट दादा को समराट दादा को उसके दोस्तों के साथ जुआ खेलते हुए देखा उसके दोस्त दिखने में आवारा और बिगड़े हुए लग रहे थे मैंने उनकी बाते सुनी पता चला कि समराट दादा बहुत समय से जुआ खेल रहा है ना पाच्छाला जाता है और ना ही हनुमान मंदिर पढ़ने की जगह समराट दादा ये सब कर रहा है जूटी झाल झाल साई क्या हुआ वही जो नहीं होना चाहिए किसी के साथ किसी भी सोरत में हम कुछ समझे नहीं साई अब आप लोग अपने काम पर जाहिए जैसा आपका है साई अगर आपको कुछ भी जरूरत हो तो हमें बताईएगा चलो चलते हैं अगर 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 शुक्र है शिव शम्भू का, सब जल्दी चले गए, अब मैं अंदर जा सकता हूँ रुको खबरदार जो अंदर कदम रखा जाती धर्म की शंका कुशंका मन में रखे इस द्वारका माई में तुम कदम नहीं रख सकते हो यहां आने से पहले, सारे भेदबाओं को बाहर छोड़के आना पड़ेगा साई बाबा वो इंसान की पहचान उसके कर्मों से ना करके उसकी चात धर्म से करना इश्वर की नजरों में सबसे बड़ा गुना है और ये गुना तब और भी अजीम होता है जब कोई खुद को भगवान का परम भक्त कहता हो परम भक्त है तो उसका तो ये परम धर्म होना चाहिए कि सभी प्राणियों को इश्वर का अंश मान कर किसी से भेदभाव ना करें खुद को पंडित मानते हो तो तुम्हें ये पता होना चाहिए कि दूसरों का आकलन करना उन्हें परखना उनका मुल्यांगन करना ये तुम्हारा नहीं भगवान का काम है तुम्हें लगता है मन में शंका रखकर तुम पुन्य कमा लोगे उस इश्वर का सानिध्य पालोगे अकल्पनी है कहां खेड़ा, कहां शेड़ी वहां खेड़ा में मेरे मन में जो विचारा रहे थे साही बाबा यहाँ शेडी में बैठे बैठे सब जान गए मैं तो कभी इनसे मिला भी नहीं अधभद बस सब को इतना पता है कि उनका हमारे जीवन में आना जैसे हमारे जीवन का दिशा पाना लेकिन वो किस इश्वर के अरदना करते हैं मेरे लिए तो वही इश्वर है परम परम गुरुवर राव बाहदूर साहिप सही थे साही अंतर्यामी है और कोई भी अंतर्यामी साधारन नहीं हो सकता साही मुझे पहले ही पता था ये लड़की एक दिन मेरे लिए मुसिबत बनेगी एक तो लड़की जात उपसे जूठी और अपने ही भाई पर जूठा इल्जाम नहीं बाबा मेरे जो कहा सच कहाब मेरे विश्वास केजे संब्राट का दा बास तो फिर से कोई जूठी कहानी करेगी मेरे संब्राट के खिलाब हाँ आहो शान्त हो जाएए आखिर ये जुठ क्यों बोलेगी और फूबी अपने ही भाई के बारे में बहुत भोली हो तुम जो इसकी मंद्चा नहीं समझ सकी लेकिन मैं इसे खूब समझ के आहो मुझे पहले से ही शकता कि इसे अपने ही भाई से चलन होती है क्योंकि मैं सम्राट से वैसा ही व्यवार करता हूँ जैसा एक बेटे के साथ किया जाता है और इससे ये देखा नहीं जाता इसलिए या तो सम्राट की बराबरी करने की कोशिच करती है या उसे नीचा दिखाने की कभी प्यटा बनाकर मुझे अपनी तरफ करने की कोशिच करती है तो कभी उसके गले में सोने की मौला देखकर खुद कभाड की माला पहनती है कभी सम्राट की परिख्या में तेरी करने की कोशिच करती है और जब इसकी कोई चालबासी नहीं चली तो इसने सम्राट को मेरी नजरों में गिराने के लिए इतना घिनोना जूट बोला बाबा, मैंने आपसे कोई जूट नहीं बोला है, मैंने आपकी तरह हमेशा समराण ददा की भलाई ही चाहिए मैंने हमेशा उनकी सफलता के लिए प्रात्ना किये और आज मैंने जो देखा, आपसे वही का, मैं साही की सौगन देखा जो इस फकीर का नाम मेरे सामने लिया तर आओ, वह पास नाम बच्ची नहीं रही, उस पर हाथ की उठा रहे सही का, इसे मौर कर मुझे अपने हाथ कंदे नहीं करने खेर, समराण को आने दो, आज ही दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा और याद रख, अगर तुझ छोटी थाबित होई, तो कहाओ, कहाँ था तो, देख, ये उपासना तुछे कितने गंदे इल्जाम लगा रही, कि बोल रही एक तू, पाटशाला में जाकर चुआ खेलने जाता है बोल दे बिठा, ये जो भी कह रही है, सब गलत है, जूट बाबा, ये जो कह रही है, वो सच, सच कैसे हो सकता है मैं तो पढ़ाई करने गया हुआ था, और मैं रोज पार्ट चाला जाता हूँ अगर आपको यकीन ना हो तो, अध्यापक जी से पूछ सकते हैं शाबाज बेठा समराण दादा सच बोलने के जगा जूट बोल रहा है और कैसे इतने विश्वास के साथ कह रहा है, क्यों उसके अध्यापक जी से पूछ सकते हैं साही बाबा मैं रुको, मन से जाती धर्म का सहर पूरी तरह से निकल चुका हो तो ही अंदर कदम रखना साही बाबा, ये जाती धर्म के नियम तो शास्त्रों में लिखे हैं और एक पंडित होने के नाते, उनका पालन करना मेरा कर्तव्य है, मेरा धर्म है आप तो अंतर यामी हैं, आप जानते होंगे कि मेरे गुरुवर ने ही मुझे यहां आने का आदेश दिया है आपकी सेवा करने के लिए मुझे यहां भेजा है ना मैं अपने गुरु की आज्या का निराधर कर सकता हूँ और ना अपना धर्म कर्म त्याक सकता हूँ जब मन पहले से ही पुर्वा ग्रह से ग्रसित हो रिदय में सद्भावना ना हो दिल शक सुभा से भरा हो तो निष्ठा कहां से आईगी सेवा में ऐसी सेवा तो निरर्थक है ऐसी सेवा का कोई भल नहीं कोई बुन्य नहीं फिर क्या करोगे यहां रहे कर चले जाओ शमा कीजिएगा साइबाबा पर मेरी भी तो मजबूरी समझेए गुरुदेव की आग्या की अवहिला मुझसे होना सकेगी नहीं शास्त्रों की अंदेखी कर पाऊंगा और अब तो आपके आदेश का उलंगन कर अंदर भी नहीं आ सकता ठीक है जब तक आप अंदर प्रविश्च करने की अनुमती नहीं देते मैं यहीं रहूंगा आपके द्वार पर बैठूंगा आप लोग अभी तक गये नहीं अपने अपने काम पे जाईए हाँ आप लोग जाईए हम लोग यही रहते हैं और पता लगाते हैं कि आखिर साईद ने नाराज कियो है मन में साई के क्या है कान जान बाए ओम साई ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय अरे पंडित जी आप यहाँ बैटकर क्यों कर रहा हैं? मैं शिव शंकर का भगत हूँ बैसे यहाँ बैटकर अपना समय गवाय नहीं सकता मैंने सुचा क्यों ना अपने आराध्य को ही भज़ लूं यहाँ शिवलिंग नहीं है इसलिए अपने महादेव की मानस पूजा कर रहा हूं और आप तो पंडित हैं तो आप जानते होंगे कि जब तक बुलावा नहीं आता भेट नहीं हो सकती और जब तक साई का बुलावा आपको नहीं आता जब तक आप अंदर नहीं जा सकते हैं जैसा आपके साथ हुआ है वैसा पहले भी यहाँ हो चुका है काका महाजनी नाम के एक वेक्ती साई से मिलने आये थे लेकिन साई ने उन्हें द्वारका माई में आने से बना कर दिया उन्हें विवश होकर बंबई जाना पड़ा फिर बंबई जाते ही उनको पता चला कि अगर वो यहां से नहीं जाते तो उनकी नौकरी चली जाती साई ने उन्हें वापस भेज कर उनकी मदधी की है अगर आपको साई कुछ कहने के लिए कह रहे हैं तो या तो इसमें आपकी भलाई है या सीख और इस सबक को सीखे वेगर आप अंदर नहीं जा सकते लेकिन मुझे जो संसकार मिले है उनके कारण मन से संदे जा नहीं रहे साई का रहन सेहन उनका पहनावा मेरे गुरू राओ बाहदूर सहिब ने बताया था कि साई की दर पर जो भी आता है वो सबको सुईकार करते हैं उनके दोशों के साथ तो साई बाबा मुझे मेरी मजबूरियों के साथ मेरे दोशों के साथ सुईकार क्यों नहीं कर सकते प्शमा कीजिए आध्यापकजी आपको ऐसे अचानक अपने घर बुलाने के लिए पर बात ही कुछ ऐसी है कि रुका नहीं जा सकता था वही तो जानने के लिए मैं भी व्यकुल हो चला आया समराट ने कहा कि आपको समराट को लेकर कोई संदेह है जी वो संदेह दूर करने में आप ही सक्षम है बुरा नहीं मानियेगा आप पर पूशना जरूरी है क्या समराट रोज पाठ्षाला आता है? आता है? अरे दश्रेजी सबसे पहले वही तो आता है और अक्सर देर तक रुकता है वही बेट कर पढ़ाई करता है अध्यापक जी आज भी मैं पाठ्षाला में ही रुका हुआ था ना? हाँ लेकिन दश्रेजी आप समराट पर संध्या क्यों कर रहे है ये तो हमारे कक्षा का सबसे हुनार विद्यारती है कर वेबदाशने प्रद्याओे लेकिन दिच्छ चार पर समर पर संध्या विद्यारती है तो हमारे क्रेश्ट बेवादाने देर वी रुकता है मैं अपने गुरू की आग्या शिरोधारी समझ कर उनकी सेवा कर लूँगा पर निर्विकार मन से नहीं कर पाऊँगा सही कहते हैं साई साक्षातकार ही सबसे बड़ा गुरू है और हम उसका इंतजा कात्या, किसी को कुछ समझाने की जरूरत नहीं है साई, आप इस वक्त कहा जा रहे हैं? जिन्हों ने आज तक बिना किसी जाती धर्म का फेदभाव कि ये मेरे साथ स्नेह रखा है उनके बुरे वक्त में उनका रिंड चुका न, मेरा भी तो फर्ज है न देख लिए इसकी कर्थूत अपने हीरे जैसे भाई को बदनाम करने में भी इसको शरम नहीं आई बाबा, बाबा मैं सच कह रही हूँ मैं कोई जोट नहीं बोल रही आप से मैंने अपनी आखों से देखा है सबराट दाजर के पास वो पत्ते भी होंगे आज तुने सारी सीमाएं तोड़ दी अब अपने बेटे के खिलाप मैं ये एक शब्द नहीं सनूगा जिस बात का मुझे शक्त आज यकीन में बतल गया तू सम्राट के खिलाप शड़ंदर करना नहीं छोड़ेगी इससे पहले कि तूटे से तेरा फन को चलना होगा हमेशा हमेशा के लिए मैं सच कह रहे हूं बाबा निरा विश्वास कीजिया सम्राट दादा चूट वो हो रहा है बाब च जए झाई साई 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 दश्रत जी यह आप क्या कर रहे हैं? प्रेख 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 व्रेख झाल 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 महाज मैंने नहा लिया इसके नाम से आज से इसका और मेरा इश्टा खत्प मैं आज अभी और इसी वक्त इसका शाध्र करता हूँ मर गई है मेरे लिए आज से मैं और मेरा परिवार इस लड़की से मोक्त हुए सारे बंधनों से सारे नातों से इस घर के किसी भी सदस्ट का तेरे साथ कोई संबंध नहीं दश्रत ये तुम क्या कह रहे हो कन्या तो घर की लक्ष्मी होती है और लक्ष्मी के निरादर का अर्थ जानते हो न तुम ये बेकार की बाते हैं सस्त ये है कि लड़की फोबोज होती है जिसे बाप को जेलना पड़ता है बाप को कंकाल करने वाली लक्ष्मी नहीं अलक्ष्मी होती है तरिद्रता होती है अब ये बोज मैं और नहीं उठाऊंगा क्योंकि ये लड़की आस्तीन का साप है मुझे दोबारा इसकी मन्हूस शकल नहीं देख दिया है बाबा अजसे तु मर गई मेरे लिए मैं आपके आगे हाथ जोडती हूँ उससे मैं ऐसा फैसला मत लीजी जिससे आपको जीवन भर पचताना पड़े कहां जाएगी वो अकेली कर इतनी चिंता है तो तु भी जाओ उसके साथ दश्रत क्या तुम्हें इतनी प्यारी बच्ची पर जरा भी दया नहीं आ रही है बाइजामा जब आखों पर परदा हो तो सच दिखाई नहीं देता लेकिन जूट का परदा से आता दें नहीं रहता अगर इसकी तनी ही पड़ी है तो लेके जाएए अपने साथ क्योंकि मेरे लिए तो ये बर चुकी है मैंने श्रांथ कर दिया इस लड़की का सिद्धू तुने अगर मेरे घर की तहली इस लागी तो तेरे लिए भी इस घर के दर्वाजे हमेशा के लिए बंत हो जाएगे सम्राठ सम्राठ अब भी कुछ बिगड़ा नहीं है अभी भी वक्त है केवल तुम ही हो जो अपनी बहन की मदद कर सकते हो मेरे बेटे को बर्गलाने की कोशिश नहीं करे तो अच्छा होगा चल सम्राठ अपन्स सुभई का सुरज उखने से पहले अंधकार अपने चरम पर होता है उपासना चलो द्वार का मही चलो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि नहें बत्राश लाग कोुए्ट। साई, आपने मुझे सच की रहा पर चला सिखाया, उमीद दी, लगने का होसला दिया, लेकिन बाबा के गुसे के आगे, मेरा सच हार गया, मैं हार गई साई, मैं हार गई तुम हार नहीं मान सकती हो पास, ना? नहीं साई, अब वसला नहीं है, बेरी वज़े से भयों को दोख हुआ, बाबा को गुस्सा आया, हम, हम हासिल करने बचा ही क्या है मेरे पास, कुछ भी नहीं, ना घर, नहीं परिवार, कुछ नहीं बचा साई, जो हुआ, सब मेरी गलती थी, सब मेरे वज़े से हुआ, दोशी, मैं हुआ साई, मैं, उपासना तुम्हें क्या लगता है, अगर संवराड बिगडा है, तो इसमें तुम्हारा कुसूर है, या फिर तुम्हारी बाबा की मानसिक्ता के लिए तुम जिम्मेदार हो, तुम दोशी हो उनकी सोच के लिए, नहीं उपासना, तुम्हारी कहीं कोई गलती नहीं है, तुम सच्ची हो, और इसलिए तुम्हार नहीं मान सकते, लेकिन अगर मैं जीतना भी चाहूं, तु किसके लिए ऐसाई? अपने लिए, अपने सच के लिए, उबासना जिन्दकी हम सब का इंद्यान लेती है, सब को परिस्थितियों से लडाती है, ताकि हम सशक्त हो सकें, जीतनी की होती है, जो हार नहीं मानते, बाइजा मा का उदार अरण ले लो, इनकी सासुबाई शुरू शुरू में मुझे बिलकुल पसंद नहीं करती थी, बाइजा मा को मुझसे मिलने नहीं देती थी, लेकिन बाइजा मा ने हार नहीं मानी, ये रोज मुझे खाना खिलाने आ जाती थी, मुझे अपना बेटा माना था, इसलिए मा का फर्स पूरा करती रही, बहुत बाधाये आई इनकी जिवन में, लेकिन बाइजा मा अपने सत्य पे कायम रही, और अंत में जीत सत्य की हुई, एक दिन इनकी सासुबाई का दिल भी भिगल गया, और मुझे मेरी आजजी मिल गई, अब मुझे बताओ, अगर बाइजा माने हार मानली होती, तो सुख के इतने पल हमें साथ बिताने को मिलते हैं। जब जीवन में दुख का अंधियार आचाये, मन में सदाश्रधा की जोत जलाये, विश्वास मन का तुझको पार लगाए, भत्ति भावना श्रधा से जो शीष जुकाए, विश्वासना, इस लौ को देखो, देखो कैसे भड़क रही है। क्या तुम बता सकती हो, ऐसा क्यों हो रहा है। क्योंकि दिये कि लो, थोड़ी देर में बुचने वाली है। बिल्कुल ठीक। बुजने से पहले लौत तेज हो जाती है, क्योंकि अंदकार को दूर करने के लिए, वो अपनी सारी शक्ती जोंक रही होती है। कुछ ऐसा ही सवेरा होने से पहले होता है। रात सबसे अंधियारी हो जाती है। ठीक वैसे ही मुश्किले हल होने से पहले, सुलजने से पहले बढ़ती नजर आती है। इसका मतलब यह है कि अंत नजदीक है। केवल अगर तुम मैदान में टटी रहो। हाँ साइ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मुझे नहीं पता कि मेरे बाबा कभी मुझे सुईकार करेंगे या नहीं। लेकिन मैं समराड दादा को बरबादी के रास्ते पर जाते हुए नहीं देख सकती। पर, पर मैं करूं भी तो क्या। फिलहाल तुम घर जाओ। बाइजमा, आप उपासना को अपने साथ ले जाए। इसे अभी मा के प्यार की जरूरत है। जरूर साइं। जरूर साइं। चलो उपासना, अपने इस आजजी के घर चलो। साइं। जितनी बार मैं साइं बाबा को देखता हूं, उतनी बार उनकी महनता का मुझे और स्वबूत मिलता है। वो सबकी मदद करते हैं। लेकिन मैं पंडेत हूं। मेरा करत वे शास्त्रों का पालन करना है। साइं बाबा ये क्यों नहीं समझ रहे। क्यों मुझे धर्म संकट में उल्जाके रखा हुआ है। साइं चलो चलो तो अपनी कलामِ خुद को गस कर लेना! इससे तुम्हारा मन शान्त हो जाएगा और हो सकता है कोई नई राह निकलाए मन में साई के क्या है कौन जान बाए